नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel GK trick पे। आज के वीडियो में मैं आपको चैप्टर करवाऊंगा माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ के कुछ क्वेश्चन कराऊंगा, साथ साथ प्रोग्रामिंग कंसेप्ट के कुछ क्वेश्चन कराऊंगा। तो समथिंग समथिंग जो 8 जो क्वेश्चन होंगे हमारे वो प्रोग्रामिंग कंसेप्ट से रिलेटेड होंगे और जो 2 क्वेश्चन होंगे हमारे वो आपके माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ से रिलेटेड होंगे। तो प्रोग्रामिंग कंसेप्ट में हमने जो है लैंग्वेज के बारे में पढ़ना है कि कंप्यूटर की लैंग्वेज कौन सी कौन सी होती है, जैसे machine language, high level language, medium level language, programming language जो भी होते हैं, जैसे C++ वगैरह, बेसिक वगैरह या फॉर्ट्रेन वगैरह, ठीक है। तो इन सभी के बारे में हमने पढ़ना है। तो अगर आप जो है इसका PDF चाहते हैं, तो अगर आपको PDF चाहिए इसका, तो आपको जो है GK trick app को सबसे पहले डाउनलोड करना है। इस ऐप का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जैसे आप HPTET या TGT arts की तैयारी कर रहे हैं तो आपको नोट्स मिल जाएंगे। किस नाम से मिलेंगे वो आपको HPSSC, HPPSC नाम से वो मिल जाएंगे। पंचायत सेक्रेटरी की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी नोट्स आपको अवेलेबल हैं, वो भी HPSSC, HPPSC notes के नाम से भी मिल जाएंगे। तो जैसे पुलिस का एग्ज़ाम आ रहा है तो उसके लिए भी नोट्स आपके लिए अवेलेबल है, तो आप उसके लिए भी ले सकते हैं। या पटवारी का एग्ज़ाम होगा कभी तो आपका नोट्स अवेलेबल है उसके लिए भी, तो आप इसको ले सकते हैं। तो GK trick सबसे पहले डाउनलोड कीजिए ऐप को, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। आपको जो भी नोट्स चाहिए वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनके लिंक मिल जाएंगे, आप सभी से वो ले सकते हैं। जैसे आप टेट मेडिकल या TGT medical के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस चाहते हैं तो क्वेश्चन पेपर चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से ले सकते हैं। और CTET की तैयारी कर रहे हैं तो आप यहां से जो है नोट्स परचेज़ कर सकते हैं, साथ साथ वीडियो लेक्चर्स भी मेरे परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ज़्यादा से ज़्यादा हार्डली जो है 220 रुपये के आसपास मिलते हैं सारे के सारे आपको, यानी कि मतलब जैसे HPSSC, HPPSC notes लेते हैं आपको 220 के आसपास मिलेंगे आपको, ठीक है। तो आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। तो अभी चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए, हमने जो चैप्टर करना है वो प्रोग्रामिंग कंसेप्ट से रिलेटेड करना है। प्रोग्राम क्या होता है, यानी कि इसमें इंस्ट्रक्शंस जो है वो डिफाइन की जाती है, या फिर जो भी कंप्यूटर जो है टास्क जो है अकम्प्लिश करता है वो उसके लिए इंस्ट्रक्शंस इसमें दी जाती है। यानी कि हम जो कोई भी पर्सन जो है राइट करता है या परफॉर्म करता है प्रोग्राम को, वो प्रोग्रामर है एक तरह से, ठीक है। और जो प्रोग्राम जो है स्पेसिफिक लैंग्वेज में उसको राइट करता है तो आपका वो है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। तो देखिए, जो प्रोग्रामर होता है वो हम लोग हैं जो किसी माध्यम से जो है वो टाइप कर रहे हैं या यूज़र को बोल देते हैं। और जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस है, अब देखो इस प्रोग्राम ने कुछ ना कुछ टाइप किया होगा तो वो क्या है आपकी एक तरह से लैंग्वेज है। तो यानी कि उसको कन्वर्ट कौन करेगा, यानी कि वो लैंग्वेज क्या है, वो एक तरह से प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। वो C++ जैसे आपने सुना होगा, जावा वगैरह आपने सुना होगा, या फिर बेसिक आपने सुना होगा, ठीक है, फोर्ट्रेन आपने सुना होगा। तो ये सारे के सारे क्या है, वो लैंग्वेजेस ही है या प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस ही उसको बोल देते हैं, ठीक है।
और ये एक तरह से प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या करती है, ये कमांड देती है, इंस्ट्रक्शंस प्रोवाइड करती है सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को, ठीक है। तो ये देखिए मैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के तीन टाइप बताता हूँ आपको। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के कौन कौन से टाइप है। एक लो लेवल लैंग्वेज होती है, एक मीडियम लेवल लैंग्वेज होती है और आपका एक हाई लेवल लैंग्वेज होती है। लो लेवल लैंग्वेज में दो टाइप होते हैं, एक आपका मशीन लैंग्वेज होता है और आपका एक असेंबली लैंग्वेज होता है, ठीक है। ये आपको याद रखना है। तो देखिए क्वेश्चन क्या था, which of the following language referred as binary language. तो देखिए बाइनरी लैंग्वेज की बात की गई है, तो बाइनरी डिजिट्स आपको याद रखने हैं, 0 और 1 होते हैं, ठीक है, कंप्यूटर की फॉर्मेट में। तो देखिए जो भी हमारी एक लैंग्वेज जो है एक स्पेशल कोड में जो है ऐड होती है, तो उसको हम उसको बोल देते हैं मशीन कोड। क्या बोल देते हैं? मशीन कोड, या फिर हम उसको बोल देते हैं ऑब्जेक्ट कोड। क्या बोलते हैं? ऑब्जेक्ट कोड भी उसको बोल देते हैं। तो वही जो आपका मशीन कोड और ऑब्जेक्ट कोड है, यानी कि 0 और 1 है, जिसको हम बिट्स के फॉर्मेट में लेते हैं, तो वो क्या है आपका एक तरह से बाइनरी लैंग्वेज है, ठीक है। तो बाइनरी लैंग्वेज जो है आपकी मशीन लैंग्वेज में आती है, तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अब देखिए जो असेंबली लैंग्वेज होती है, तो लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ही एक तरह से ये, और जितने भी कंप्यूटर के हार्डवेयर्स होते हैं वो इस लैंग्वेज के ऊपर वर्क करते हैं, ठीक है, ठीक है। बाइनरी कोड्स होते हैं वहाँ पे कुछ, तो उसको रीड करके जो है वो इस पर वर्क करते हैं, ठीक है। हाई लेवल लैंग्वेज देखिए, यानी कि एक तरह से कंप्यूटर की एडवांस्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है जिसकी कोई लिमिट नहीं होती, यानी कि कंप्यूटर हर एक कंप्यूटर में अलग अलग टाइप की होती है और स्पेसिफिक जॉब ये करती है और इजी जो होती है अंडरस्टैंड करने में, समझने में ये ईजी होती है। जैसे आपकी बेसिक होती है, बेसिक के बारे में आपने सुना होगा, beginners all purpose symbolic instruction code. इसकी जो खोज हुई थी वो 1964 में हुई थी और John G Kemeny and Thomas E Kurtz ने जो है इसकी खोज की थी, ठीक है। और इसको जो है एजुकेशनल पर्पज़ से जो है तैयार किया गया था, ठीक है। तो इसको जो है एजुकेशनल पर्पज़ से जो है वो तैयार किया गया था, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो ये एक तरह से हाई लेवल लैंग्वेज आती है। उसी के बाद जो है आपकी पास्कल आती है। पास्कल आपने सुना होगा, पास्कलिन 1970s में इसकी जो है ये लैंग्वेज आई थी और इसके जो रचयिता थे इसको देने वाले वो निकोलस वर्थ थे, निकोलस वर्थ थे। और एजुकेशन से रिलेटेड ही ये एक तरह से लैंग्वेज थी, ठीक है। C++ भी इसमें आती है, फोरट्रेन भी इसमें आती है और जावा भी इसमें भी आती है, तो उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए मीडियम लेवल लैंग्वेज की कौन सी होती है, जितने भी हार्डवेयर होते हैं और प्रोग्रामिंग लेयर होती है कंप्यूटर सिस्टम की, उनके बीच में एक तरह से ब्रिज के रूप में काम करती है ये, ठीक है। तो ये आपको याद रखना। तो यह एक तरह से बाइनरी लैंग्वेज जो है वो किस में आती है, वो उसको मशीन लैंग्वेज ही बोल देते हैं। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following programming language used as an interface with computer hardwares. इनमें से कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो एक तरह से इंटरफेस के तौर पर काम करती है कंप्यूटर हार्डवेयर्स में? तो मैंने आपको बताया कि जो आपकी असेंबली लैंग्वेज है वो एक तरह से इंटरफेस के तौर पर काम करती है कंप्यूटर हार्डवेयर में। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है, ठीक है। बाइनरी कोड्स के फॉर्मेट में जो है ये रीड करती है किसी भी इंस्ट्रक्शंस को, किसी भी कमांड को, ठीक है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following type of language serves as the bridge between raw hardware and programming layer of a computer system. इनमें से कौन सी लैंग्वेज है, कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो एक तरह से ब्रिज का काम करती है रॉ हार्डवेयर के बीच में और प्रोग्रामिंग लेयर के कंप्यूटर सिस्टम के बीच में? तो मैंने अभी बताया आपको कि मीडियम लेवल जो लैंग्वेज होती है जिसमें आपकी सी लैंग्वेज आती है, जिसकी खोज जो थी आपकी 1972 में की गई थी, डेनिस रिची ने इसकी खोज की थी और इसको सिस्टम प्रोग्रामिंग के लिए जो है तैयार किया गया था, ठीक है, याद रखना है। तो इसमें सी लैंग्वेज जो आती है आपकी वो आ जाती है, ठीक है। तो सी लैंग्वेज जो है हाई लेवल लैंग्वेज में भी आती है, प्लस C++ जो है वो हाई लेवल लैंग्वेज में भी आती है, ठीक है, ये आपको याद रखना। तो C++ के बारे में बात करते हैं हम। तो C++ जो है इसकी खोज 1985 में हुई थी और ये एक तरह से हाई लेवल लैंग्वेज है और इसकी जो खोज थी वो आपकी जार्ने स्ट्रॉस्ट्रप, जो स्पेलिंग है इसकी स्ट्रप ने की थी और ये सिस्टम ऑब्जेक्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज एक तरह से बोली जाती है। जावा की बात करूं तो जावा आपकी 1995 में आई थी। जितने भी छोटे छोटे फ़ोन होते थे वो इसी के ऊपर वर्क करते थे, जैसे लावा के फ़ोन होते थे छोटे छोटे, वो इसी के ऊपर वर्क करते थे। तो ये जेम्स गॉसलिंग ने जो है खोज की थी इसकी और इंटरनेट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी, एक तरह से इंटरनेट को समझने वाली, उसको प्रोग्राम करने वाली जो है ये लैंग्वेज थी आप एक तरह से, ठीक है। तो ये सारे के सारे हाई लेवल लैंग्वेज थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Fortran and Java is a type of. जो फोरट्रेन है, सबसे पहले फोरट्रेन के बारे में जानते हैं कि क्या होता है। तो इसको बोलते हैं हम फॉर्मूला ट्रांसलेशन। क्या बोलते हैं? Formula translation. एक तरह से इसकी जो खोज है 1957 में सबसे पहले की गई थी, ठीक है, 1957 में। और ये एक जो डेवलपर टीम थी वो IBM की एक डेवलपर टीम थी। IBM एक कंपनी है, उसकी डेवलपर टीम थी, ये प्रोग्रामर टीम थी। तो इसका जो यूज़ होता था फोरट्रेन का, वो कैलकुलेशन के लिए यूज़ होता था। तो फोरट्रेन एंड जावा जो है आपकी ये हाई लेवल लैंग्वेज है, ठीक है, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अब एक और बात करते हैं एल्गोल की। ALGOL is also high level language ही बोल सकते हैं इसको मैं, ठीक है।
जैसे हम बोल देते हैं कि एल्गोरिदमिक लैंग्वेज, एल्गोरिथमिक लैंग्वेज, तो 1958 में ये आई थी और ये एक कमेटी थी यूरोपियन और अमेरिकन कंप्यूटर साइंटिस्ट की, ठीक है, उन्होंने बनाई थी। तो इसको जो है वो साइंटिफिक पर्पज़ के लिए जो है वो रखा गया था, ठीक है। और एक और याद रखना है लिस्प, लिस्ट प्रोसेसिंग, किस क्या बोलते हैं, लिस्ट प्रोसेसिंग इसको बोलते हैं। 1958 में इसकी खोज हुई थी और जॉन मैकार्थी ने जो है इसकी खोज की थी। और लिस्प जो है आपकी, यानी कि लिस्ट प्रोसेसिंग जो है आपकी, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड जो है एप्लीकेशन है, ठीक है। उसके बाद करते हैं बात कोबोल की। कोबोल के बारे में बात करें, common business oriented language, common business oriented language 1959 में इस लैंग्वेज की खोज हुई थी और ग्रेस हॉपर, जो ग्रेस हॉपर है आपके, उन्होंने इसकी खोज की थी, ठीक है। और बिजनेस मैनेजमेंट से रिलेटेड जो है या मैनेजमेंट से रिलेटेड जो है इसमें बातें कही गई थी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पे फोर्ट्रन एंड जावा जो थी वो आपकी हाई लेवल लैंग्वेज है, तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following converts a program written in assembly language into machine language. इनमें से कौन जो है वो कन्वर्ट करता है प्रोग्राम को assembly language into machine language में? तो यहाँ पे एक तरह से लैंग्वेज ट्रांसलेटर का यूज़ हो रहा है। क्या हो रहा है? लैंग्वेज ट्रांसलेटर का यूज़ हो रहा है, ठीक है। तो लैंग्वेज ट्रांसलेटर हमारे पास तीन है, एक असेंबलर है, एक कंपाइलर है और एक आपका इंटरप्रेटर है। तो सबसे पहले असेंबलर की बात करूं तो असेंबलर वो है जो प्रोग्राम को, रिटर्न प्रोग्राम को कन्वर्ट करता है असेंबली लैंग्वेज से मशीन लैंग्वेज में। तो असेंबली लैंग्वेज से मशीन लैंग्वेज में कौन कन्वर्ट करता है? आपका असेंबलर। जो आपका इंटरप्रेटर है ये एक तरह से हाई लेवल लैंग्वेज को, प्रोग्राम को जो है कन्वर्ट करता है, यानी कि मशीन लैंग्वेज में, और ये लाइन बाय लाइन करता है। तो ये आपको याद रखना है कि लाइन बाय लाइन कौन करता है, वो इंटरप्रेटर करता है, ठीक है। तो अगर किसी भी लाइन में जो है वो एरर होता है तो ये जो है अपना काम करना जो है स्टॉप कर देता है या प्रोग्राम को जो है इमीडिएटली रिपोर्ट कर देता है, ठीक है। ये आपको याद रखना है। कंपाइलर की बात करें तो कंपाइलर भी एक तरह से हाई लेवल लैंग्वेज का जो है ये प्रोग्राम है और ये भी क्या करता है, machine language, high level language program को जो है मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। और ये प्रोसेसर जो होते जितने भी, उसके द्वारा जो है समझ लिया जाता है इसके बारे में, ठीक है। तो ये सबसे इजी जो है एक तरह से प्रोग्रामर है, लैंग्वेज ट्रांसलेटर इसको बोला जाता है। तो यहाँ पर याद रखना है कि असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कौन कन्वर्ट करता है, वो आपका असेंबलर करता है। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following term in a computer is called as bug. Bug क्या होता है? तो बग जो होता है, कोई भी एरर जो कंप्यूटर में होता है वो आपका बग होता है, ठीक है।
कोई भी इशू अगर जो है कंप्यूटर में अराइज होता है अनएक्सपेक्टेडली और not function करता है, यानी कि कंप्यूटर जब फंक्शन जो है प्रॉपरली नहीं करता तो उसको क्या बोलते थे हम, बग बोल देते हैं या एरर बोल देते हैं। अब देखो एरर, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अब देखो यहाँ पे चार तरह के एरर्स हैं, कौन कौन से हैं? एक सिंटैक्स एरर है, एक सिमेंटिक एरर है, ठीक है, एक है लॉजिकल एरर, एक रन टाइम एरर है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following programming language is fifth generation language. तो देखियो हमने जो है कुछ लैंग्वेजेस की बात करनी है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की। तो देखिए फर्स्ट जनरेशन आपने सुना होगा जिसमें आपका लो लेवल लैंग्वेज का आता है, मशीन लैंग्वेज आती है इसमें। जो सेकंड जनरेशन है आपकी वो भी एक तरह से लो लेवल लैंग्वेज आती है उसमें भी, और उसमें जो है असेंबली लैंग्वेज आती है आपकी, ठीक है। थर्ड जनरेशन की जो लैंग्वेज आती है वो एक तरह से हाई लेवल लैंग्वेज आती है और उसमें जावा आता है आपका। और जो फोर्थ जनरेशन की लैंग्वेज आती है वो भी एक तरह से हाई लेवल लैंग्वेज आती है, और जैसे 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 जितने भी डाटाबेस प्रोसेसिंग के या प्रोग्रामिंग के जो है या स्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग के जो स्टेटमेंट्स होती है वो इसके द्वारा रीड की जाती है, ठीक है। और जो फिफ्थ जनरेशन की लैंग्वेज आती है वो आपकी विजुअल बेसिक होती है। तो देखिए यहाँ पे सिंपल सी बात पूछी गई थी, फिफ्थ जनरेशन का लैंग्वेज कौन सा है इसमें से, वो आपका विजुअल बेसिक है। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which type of error shown when the rules of programming language are not followed. तो मैंने आपको चार तरह के एरर बताए, एक सिंटैक्स एरर, दूसरा सिमेंटिक एरर, लॉजिकल एरर और रन टाइम एरर। अब देखिए जो सिंटैक्स एरर है वो एक तरह से एरर ऐसा है जब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो है अपना जो रूल्स है वो फॉलो नहीं करता है, तो जो कंपाइलर है वो एक तरह से सिंटैक्स एरर शो करता है। तो यानी कि यहाँ पर क्या बोला गया है कि कभी जब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो है अपना रूल जो है अच्छे से नहीं करती है या फॉलो नहीं करती है तो वहाँ पर कौन सा एरर शो होता है, वहाँ पर सिंटैक्स एरर शो होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is not a feature of Windows new technology. तो ये माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ का क्वेश्चन है एक तरह से, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ का। तो देखिए जो इसमें से क्वेश्चन का आंसर है यहाँ पर ये पूछा गया है कि विंडोज़ न्यू टेक्नोलॉजी, सबसे पहले विंडोज़ जो थी वो विंडोज़ NT ही आई थी, ठीक है, NT तो 1993 में आई थी, जुलाई 1993 में, ठीक है। बिजनेसेस पर्पसेस के लिए ये लेकर आए थे। तो एक तरह से ये आपकी हाई लेवल लैंग्वेज पे के ऊपर बेस्ड थी और ये डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम को भी ऑपरेट कर लेती थी और विंडोज़ जो 3 आती थी उसको भी ऑपरेट कर लेती थी और विंडोज़ जो 32 होती थी उसको भी ऑपरेट कर लेती थी। और इसमें जो है वो 32 बिट सिस्टम, ठीक है, 32 बिट की विंडोज़ एप्लीकेशन जो है वो है ये, ठीक है। और ये हायर स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी भी जो है वो प्रोवाइड कर रही थी। तो यहाँ पर एक ऑप्शन गलत था यहाँ पे कि ये जो है वो लो लेवल लैंग्वेज नहीं है, तो यही जो है ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है कि विंडोज़ न्यू टेक्नोलॉजी का फीचर यही नहीं है क्योंकि ये हाई लेवल लैंग्वेज है एक तरह से।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following Windows support Internet Explorer 4.01। देखो इनमें से कौन सी जो है विंडोज़ जो है वो सपोर्ट करती है इंटरनेट एक्सप्लोरर 4.01। देखो 95 भी इंटरनेट एक्सप्लोरर को जो है वो सपोर्ट करती है, लेकिन वो 4.0.1 को नहीं करती है, वो सिंपल इंटरनेट एक्सप्लोरर को वो करती है, ठीक, फॉलो करती है। लेकिन जो यहाँ पे आपकी विंडोज़ 98 है, ये आपकी जो है विंडोज़ सपोर्ट करती है इंटरनेट एक्सप्लोरर 4.0.1 को, तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है, ठीक है। तो यहाँ पर टॉप MCQs के जो है इम्पोर्टेंट जो MCQs थे उनके आंसर की यहाँ पर मैंने प्रोवाइड कर दी है। तो अभी भी मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो GK TRICK app को डाउनलोड कर लीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आपको सिर्फ ये परचेज़ करने हैं, आपको यहाँ पे हैंड रिटन नोट्स मिल रहे हैं मेरे, यहाँ पर आपको क्या मिल रहा है, हैंड रिटन यहाँ पर आपको मेरे नोट्स मिल रहे हैं। तो प्लीज़ प्लीज़ इसको परचेज़ करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके लिंक है सभी के, तो आपको ये लाभदायक रहेंगे। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही, फिर मिलूंगा कि नए वीडियो से, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, आपका दिन शुभ हो।